माओवादियों की राजधानी कहे जाने वाले झारखंड के बूढ़ा पहाड़ पर तिरंगा लहरा दिया गया है। बूढ़ा पहाड़ गढ़वा, लातेहार और छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले की सीमा पर स्थित है। एक दौर था जब बूढ़ा पहाड़ पर नक्सलियों का कब्जा था, लेकिन अब कोबरा बटालियन ने यहाँ अपना कब्जा जमा लिया है। खूबसूरत जंगलों के बीच ऊंची पहाड़ियों पर कोबरा बटालियन ने ये तिरंगा लहरा दिया है। इस मुहिम से सीआरपीएफ और पुलिस ने भी अहम भूमिका निभाई है। 44 किलोमीटर क्षेत्रफल वाले इस पहाड़ को उग्रवादियों से सुरक्षा बलों ने पूरी तरह से मुक्त करा लिया है।
लोगों ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और हम लोग पूरे डिटरमाइन थे, हमारे कमांडोज डिटरमाइन थे।
कोबरा बटालियन के कमांडेंट राजीव कुमार ने बताया कि फोर्स अब यहां से नहीं जाने वाली है।
और आप जो हमारे बाएं साइड में देख रहे हैं, ये बूढ़ा पहाड़ है और इस एरिया के बारे में आपको बखूबी जानकारी होगी। किसी ज़माने में ये इस ये आसपास के 40 किलोमीटर का जो भी एरिया था, ये अपने आप में लिबरेटेड जोन था और इनएक्सेसिबल था सिक्योरिटी फोर्सेज और किसी भी गवर्नमेंट मशीनरी के लिए, और हमेशा से ही ये सिक्योरिटी फोर्सेज के लिए एक चैलेंज रही थी। इस बार हम लोगों ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और हम लोग पूरे डिटरमाइन थे, हमारे कमांडोज डिटरमाइन थे। आ, हमारे जब सीनियर अफसरों का डायरेक्शन मिला तो इससे कलेक्टिव एफर्ट्स के द्वारा, जिसमें कोबरा 203, कोबरा 205, दूसरी सीआरपीएफ की battalion, JJ and local police, सभी का कलेक्टिव एफर्ट से बहुत ही बड़ा ऑपरेशन चलाया गया, जो कि चार तारीख से शुरू हुआ और चार को ही हमने इस बूढ़ा पर को चढ़ने में सफलता हासिल की। झोलडेरा, पुंदाग और आसपास के जितने भी हैं सब जगह में सिक्योरिटी फोर्सेज ने अपने तरीके से कर लिया है और अब यहाँ पर कोई भी आसपास में भी उनकी नामो निशान नहीं है। और अब मैं आपके माध्यम से बताना चाह रहा हूँ, अब सिक्योरिटी फोर्सेज जब एक बार यहाँ आ गई है, यहाँ पर आम जनता के मन में विश्वास जगने लगा है कि अब हमारे मतलब अच्छे दिन लौटने वाले हैं और इस बार हम लोग वापस जाने वाले हैं। आपको पता ही होगा कि इससे पहले भी बहुत बड़े-बड़े अभियान चले हैं और कई अभियान में हमें आशातीत सफलता भी मिली है और इस अभियान के दौरान हमारे कई साथियों ने अपनी शहादत को भी दिया है। आज इस चीज़ को अचीव करके, इस बूढ़ा पहाड़ को अपने कब्जे में ले करके हमने उनको सर्दी, सच्ची श्रद्धांजलि दी है। हम उन आम नागरिकों के भी कृतज्ञ हैं जिन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेज को हमेशा इस अभियान में पहले भी मदद करते आए हैं, आज भी मदद करते आ रहे हैं और हमारे आने से आ, उनमें एक अलग तरीके का विश्वास जमा है। हम उनको भी ये करते हैं, आश्वासन देते हैं कि अब हमेशा ही उनके लिए आगे भी ऐसा ही काम होता रहेगा।
रही इस बार हम लोगों ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और हम लोग
वहीं कोबरा बटालियन के कमांडेंट राजीव कुमार ने यह भी बताया कि कठिन चुनौतियों का सामना कर इस मकसद को हासिल किया गया है।
देखिए, सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, जो कमांडोज वगैरह होते हैं, वो चुनौतियों से नहीं घबराते हैं। इन चुनौतियों को ही ये करते हुए वो हम, हमारा काम ही है इन चुनौतियों के बीच में ही चुनौतियों को एक्सेप्ट करना, इन चुनौतियों के साथ ही आगे बढ़ना और उनको काम करना। चुनौतियाँ आती रहती हैं और चुनौतियों को निपटते हुए हम अपने काम को अंजाम देते हैं और जो छोटी मोटी चीज़ें आती रहती है वो कलेक्टिव एफर्ट्स के द्वारा उसको हम लोग दूर भी करते जाते हैं। नेचुरली है, जंगल है, आपको बताया भी है कि अगर इसको एपी सेंटर मान लिया जाए, इसके सरकमफेरेंस में 40-50 किलोमीटर से कोई भी ढंग का अप्रोच रूट नहीं है, सबसे बड़ी बात है। इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, दूसरी सबसे बड़ी चुनौती है। बाकी चीज़ें भी हैं, लेकिन वो चीज़ें अब अब चूँकि हम लोग आ गए हैं और हमें भरोसा है कि वो सारी चीज़ें हमारे आने के साथ साथ अब आती चली जाएंगी।
ये तिरंगा उन बहादुर जवानों की कुर्बानी की वजह से लहरा रहा है जिन्होंने उग्रवादियों से संघर्ष में सर्वोच्च बलिदान दिया था। आज के दिन पूरा देश अमर शहीदों को सत सत नमन करता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए गढ़वा से अभय तिवारी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।